कोशिश करिए और बताइए, नहीं तो मैं बताता हूँ। इसमें सिर्फ अभ्यास प्रश्न होंगे, बहुत सारे क्वेश्चन होंगे अभ्यास के लिए, ठीक है। आशिता का आंसर आ गया, प्रियंका का भी आ गया, सानिया, सलमा, उर्वशी वर्मा, वंशिका कुशवाहा, माहिरा। आप लोग देखिए परसेंटेज के चिन्ह के साथ बताइए तभी अच्छा है। एक क्वेश्चन और है, सात बटा पच्चीस को परसेंटेज में बदलिए। ये आप लोग सभी जानते हैं, है ना, सबको पता है, इसमें कुछ नया तो है नहीं, ये आप लोग कर लेंगे, मैंने पढ़ाया भी है, आप लोगों ने पढ़ा भी है, हाँ सब कर लेंगे। चलिए ठीक है, मैं एक बार बता देता हूँ थोड़ा सा, फिर आगे बढ़ूंगा। साथियों इसमें दशमलव लगा है, पहले दशमलव हटाएंगे तो दो अंक पर दशमलव है, नीचे वन के बाद दो जीरो बढ़ जाएगा, यानी twenty five upon one hundred आ जाएगा। अब इसे परसेंटेज में बदलना है, मैंने बताया था कि जब भी परसेंटेज में बदलते हैं तब उसे सौ से गुणा जरूर करते हैं, वही परसेंटेज में आंसर होता है। इसे सौ से मल्टीपल करेंगे, पच्चीस बटा सौ को हंड्रेड से गुणा करेंगे। अब ये सौ से सौ कैंसिल हो जाता है। परसेंटेज का चिन्ह लगाना बहुत जरूरी है, अन्यथा उत्तर गलत माना जाता है, ठीक है। रचना, नेहा कुमारी, सुप्रिया, आकांक्षा गंगवार, चांदनी, वंशिका कुशवाहा, माहिरा, आदित्य धारिया। चलिए सभी साथी क्लास को लाइक जरूर करें। आ, बहुत से कैंडिडेट कमेंट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और जो सब्सक्राइब नहीं करा है उसे कमेंट करने से रोक दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखें जिसे कमेंट कर पाएं। इनको भी वैसे कर लेंगे साथियों, इसमें दशमलव तो है नहीं, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए सौ से मल्टीपल कर देंगे, पच्चीस से कट जाएगा, पच्चीस चौका सौ, सात का दो में ये चार में गुणा हुआ अट्ठाईस परसेंट। क्लियर। इनको भी आप लोग करके बता दीजिए कितना आएगा। शिल्पी केसरवानी जी बताइए कितना आएगा। हम्म, कोशिश करके बताइए कितना आएगा। इनको आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया करिए जिससे कि आपको मेहनत ना करना पड़े बाद में। आयुषी राजपूत जी गुड इवनिंग, लेकिन क्लास का टाइम आप शायद नहीं जानती हैं तो रात के दस बजे से है और टाइम से आया करें। हाँ हम्म, ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए। हम्म दो केजी का पंद्रह सौ ग्राम कितना प्रतिशत है? कितना प्रतिशत है? देखिए परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आप लोग बेहोश हो सकते हैं इसमें, समझ रहे हो? बताओ कितना परसेंट है? अरे भाई वो शिल्पी कोई दूसरा था, आप शिल्पा हैं मुझे मालूम है। चलिए आप टेंशन मत लीजिए। एक नाम के यहाँ कई महात्माएं जुड़ते हैं, मतलब महान आत्माएं, तो उन्हीं में से किसी को बोल दिया जाता है। कितना आएगा? देखिए इसमें सिंपल सा है साथियों, एक केजी में दिया गया है, एक ग्राम में दिया गया है। पहला नंबर तो इन्हें एक ही राशि में करेंगे और एक राशि में होने के बाद हम इन्हें कुछ भी कर सकते हैं। हम्म आइए यहाँ पे हल करते हैं। दो केजी बराबर दो हजार ग्राम, ये आप सबको पता है, और ये पंद्रह सौ ग्राम ऑलरेडी दिया है, पंद्रह सौ तो है ना। परसेंटेज में चेंज करने के लिए क्या करेंगे साथियों, जो पंद्रह सौ है इसको सौ से गुणा करेंगे, यही मैंने सिखाया था। पूर्णांक जितना होता है टोटल उससे भाग करते हैं, यही करते हैं ना भैया, हैं? एक जीरो से एक जीरो, दूसर के से दूसर का, तीसर के से तीसर का, दो से काट देंगे, सेवेंटी फाइव आएगा। ठीक है, यानी कितना परसेंट है? पचहत्तर परसेंट है। समझ रहे हो ना? अगर आपके पास दो किलो लड्डू है बूंदी वाला और आपने बड़े प्यार मोहब्बत में अपनी फ्रेंड को डेढ़ किलो दे दिया, कितना दे दिया? डेढ़ किलो। कितना था? दो किलो। आपने कितना परसेंटेज दे दिया उसको? पचहत्तर परसेंट दे दिया। कितना दे दिया? पचहत्तर परसेंट। जैसे अगर आपके पास दो हजार रुपया है और कोई बोले कि मुझे इसका पचहत्तर परसेंट दे दो, हाँ होता नहीं, लोग कहते नहीं अपनी कमाई का, अपने जेब खर्चा का फत, फलाना फलाना परसेंट हुआ दे दिया, तो समझ रहे हो कि नहीं? अगर कोई कहे कि अपनी जेब में जो दो हजार रुपए रखे उसका पचहत्तर परसेंट हमें दे दो, तो इसका मतलब पंद्रह सौ रुपए दे दो। लेकिन ये इतना आसान कहाँ है? हम्म चलिए ठीक है, अब ये बताइए, जैसे ये तो मैंने कर लिया, ठीक है, हम्म ये तो कर लिया, अगर यहां पर छोटा सा बदलाव कर दिया जाए एक हजार केजी तो कितना परसेंट हो जाएगा? अब बताइए कितना परसेंट हो जाएगा, जरा सोचिए, बताइए, बोलिए, फटाफट बोलिए। पहला नंबर तो यहाँ पे बुद्धि नाम का चीज लगाना ही नहीं है, बिना दिमाग के बता देना है, हाँ खोपड़ी बंद करके, स्विच ऑफ करके।
देखिए ये दो हजार हो जा रहा है, आपको पता है, ये एक हजार ग्राम है, मतलब दो किलो का एक किलो कितना परसेंट है? आधा है, पचास परसेंट है। कितना है? पचास परसेंट है ना। हम्म आयुषी हाँ, सबसे पहला जवाब, बहुत अच्छे। दीपेंद्र, आशिता, प्रिया ठाकुर, सुप्रिया, वेरी गुड, आप लोग कोशिश कर रहे हैं इसका मतलब ठीक है। अब बताइए, ईमानदारी से बताना बिल्कुल, है पूरी ईमानदारी के साथ। सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या है बोलिए, क्या है? जैसे क्वेश्चन है तीन जीरो जीरो वन और फोर, इसका गुणा करेंगे तो कितना आएगा? कितना आएगा? कोशिश करते रहिए, फटाफट ट्राई करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए ठीक है साथियों, बहुत अच्छे। तो क्या करना था, मैंने जो आंसर पूछा था सबसे छोटी भाज्य संख्या, उसका आंसर फोर है। सबसे छोटी कंपोजिट नंबर क्या है? फोर है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? तो दो है। ठीक है, याद रखना, हम लोग कर रहे हैं अभ्यास प्रश्न, यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा प्रश्न करना है, क्वेश्चन करना है। इनका आंसर कितना आएगा? कोई बताया? आशिता भाई ये हिंदी वाली गिनती समझ में कम आती है। देखिए इसमें सिंपल सा है, मैं आपको ये सिखाना चाहता हूं कि दशमलव को भूल जाइए, पुरानी यादों को भूल के नए यादों में जीना शुरू कर दीजिए। आइए कैसे, इन सब का गुणा कर लीजिए, दशमलव नहीं लगाना कहीं भी, तो तीन चौक बारह आएगा ना। इनको ऐसे लिख दीजिए। अब यहाँ पर तीन अंक पर दशमलव था, यहाँ पर एक अंक पर दशमलव था, टोटल चार अंक पर दशमलव लगेगा, फोर डिजिट पर पॉइंट लगेगा। सही बोल रहा हूँ? हाँ, मैं गलत कब बोलता हूँ? तो यहाँ पर दो अंक है तो दो अंक और बना लेंगे, ये समझ रहे हो, इसके आगे एक शून्य लगा देते हैं वैसे फोकट में। ये जो लोग पाँच पाँच जीरो लगा दे रहे हैं ना एक में, जैसे पंकजवा है एक ठीक, देख रहे हो कमेंट, जितना जीरो दब रहा है ना उतना दबा दे रहे हैं, ये सही नहीं है। तो ये समझ गए ना आप लोग भाई, समझ गए ना भैया? चलो हाँ ये बताइए, ऋचा ने, अब कहो ऋचा का है, रचना ले लो, इसमें कोई जुड़ा है शायद, मुझे लग रहा है। रचना गई मार्केट मतलब बाजार, ठीक है, इन्होंने वहां से हल्दी खरीदा। भाई बुरा नहीं मानना, देखिए हम लोग सभी लोग मार्केट जाते हैं, हाँ नहीं गरियाने लगो, गरियाना नहीं। रचना मार्केट गई, चार रुपए पचहत्तर पैसे की हल्दी खरीदा, ठीक है, पांच रुपए का नमक खरीदा। अब ये मत पूछना कौन सा नमक था, क्वेश्चन समझना। धनिया खरीद लिया साढ़े तीन रुपया का। अब बताना पहले फाइनल में, धनिया खरीदा साढ़े तीन रुपया का और सोलह रुपया पचास पैसा का तेल ले लिया, क्योंकि तेल सबसे महंगा है। सोलह रुपया पचास पैसा क्या ले लिया, तेल। और अगर और अगर रचना पचास रुपया लेके मार्केट गई थी तो ये बताओ कितना रुपया ईमानदारी से लौटा के लेके आएगी? ईमानदारी से, ऐसा नहीं है कि होता नहीं कुछ मार्केट जाते हैं घर से पैसा लेकर के तो कुछ अपनों चट्टा पट्टा कर लेते हैं अलग से, तो वो अलग बात है, लेकिन सामान सामान की बात बताइए कितना लेके आएंगे। पूरा सब्जी खरीद ली, देखो मजा आ गई ना, मजा ज्यादा लेते हो पढ़ते कम हो। कितना रुपए लेके आएगी भाई लौटा के बोलो। देखिए ये आपको आना चाहिए, क्योंकि आप लोग पढ़े भले ना, लेकिन दुकान उकान पे जाना पड़ता है और पढ़े लिखे हैं, शकल से लगता है कि आप पढ़े लिखे हैं। दुकानदार कहता है जोड़ लीजिए कितना रुपए बचा, हाँ जोड़ लीजिए कितना रुपए बचा, तो तुम दुकानदार का मुंह देखने लगे, अंकल जी हाँ बताओ, तो अंकल जी कहेंगे पढ़े लिखे तो लागत रही लेकिन पगल है लागत भाई। तो इसलिए आपको जोड़ना घटाना आना चाहिए। पंकज बता रहे हैं कि साढ़े इक्कीस रुपया बचेगा, सुप्रिया बता रही कि बीस रुपया पच्चीस पैसा बचेगा। कमाल के हो भाई, जितने लोग उतना आंसर, सबका अलग अलग, सबका अलग अलग। पहले ये देखेंगे कि खर्चा कितना किया है वो हल्दी नून तेल धनिया मिर्चा खरीदने में। तो चलो जोड़ लेते हैं, यहीं पर जोड़ लो ना, लास्ट लास्ट का डिजिट जोड़िए, पांच तो पांच हो जाएगा, ठीक है, सात पांच बारह, बारह पांच सत्रह, हासिल आया एक, हासिल कितना आया एक, इनके आगे शून्य लगा लो, ठीक है। अब छः एक सात, सात तीन दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, हासिल आया एक, उनतीस रुपया पचहत्तर पैसा खर्चा हुआ था। कितना हुआ था? उनतीस रुपये पचहत्तर पैसा खर्चा हुआ था, ठीक है।
तो कितना खर्चा हुआ था? उनतीस रुपया पचहत्तर पैसा खर्चा हुआ था। भैया था कितना? पचास रुपया था, है पचास रुपया था। इसमें से उनतीस पचहत्तर घटा लीजिए, जो लोग नहीं घटा पा रहे हैं उन्हीं का गड़बड़ हो रहा है। हम्म ऑयल एडी नहीं किया है, हम कर रहे हैं। तो ये कितना हो गया? पच्चीस। भाई इसको घटा लो चुप्पे से, आ गया ना कितना, चार में से दो हो गया, आ, दो, इक्कीस रुपया पच्चीस पैसा सही आंसर है। इक्कीस रुपया पच्चीस पैसा। भाई सीधी सी बात है, पच्चीस पैसा उसमें मिला दो वो तीस रुपया हो गया। भाई गड़बड़ हो रहा है, इसका मतलब बीस होगा, सॉरी बीस होगा, बीस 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 होगा, ये तो फिर इक्यावन रुपया हो जा रहा है। कुल मिला के दोनों जोड़ने पर पचास आना चाहिए। हम्म अगर ये पच्चीस पैसा हम इसको दे दें तो ये तीस हो गया, ये बीस सीधा सीधा, ठीक है। अब पच्चीस पैसा कौन कौन देखा है इसमें, बोलिए यस। पच्चीस पैसा का चार टॉफी मिलती थी हम लोग के जमाने में। हम लोग ऐसे देखने में छोटे लग रहे हैं, अस्सी साल के हो गए, समझ रहे हो कि नहीं। सोलह कंचा मिलता था कब, जब हम लोग कच्चा पहन के उगारे घूमत रहे तब। इतना याद है बस, और बाकी कुछ नहीं याद है पहले का। जानते हैं आप लोग, इसका मतलब आप लोग भी पचहत्तर के हो गए हैं। चलिए ठीक है, कुछ लोग नए नबीले जो होंगे उन्हें नहीं मालूम होगा। यानी हम लोगों ने बहुत कुछ देख लिया अपनी जिंदगी में, अब कुछ नहीं बचा है, है ना। पच्चीस पैसा की मिलने वाली चीज आज पच्चीस रुपए में मिल रही है। क्यों? काफी बढ़ोतरी हुई है, काफी चीजें बढ़ी है ना। हाँ, चार आना। तो आगे बढ़ते हैं। अभी क्या क्या कर रहे थे हम लोग, क्वेश्चन कर रहे थे मार्केट वाला। एक क्वेश्चन और बताइए, दस सेंटीमीटर में कितना एमएल, सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर, एमएल तो थोड़ा गड़बड़ है, एमएम बताइए कितना, दस सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर, और एक लीटर में कितना डेका लीटर। ये डेका हेक्टा पढ़ाया हूं मैं बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं ना। सोनीचा ब्लॉग जी, राम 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 राम, भले आ गया। कहाँ रहा भैया?
लड़का बच्चा ठीक है, मौज में है सब ना। चला 10 सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर? देखिए मैंने पढ़ाया था ना, आ, milli centi decimetre deca hecto kilometre ना, तो मिली सेंटी यानी उसके जस्ट नीचे है और हमें क्या करना है, ऊपर को जाना है, यानी क्या होगा, टेन होगा ना, टेन होगा। एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होगा तो दस है तो क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा ना। कोनो एक हजार बता रहा है, कोनो दो हजार बता रहा है। धन्य हो प्रभु, आया कहाँ से तू लोग। चलो मैं बता देता हूँ, आइए देखिए कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, ये चीजें आपको याद रहनी चाहिए। देखिए ये चीज मैं आपको बताया हूं कि आप इसे याद कर लीजिए। Milli centi, milli centi deci metre deca hecto kilo, ये बताया हूं ना, सात होगा ना, ये तीन तीन छः एक सात, milli centi deci metre deca hecto kilometre. अब साथियों ये सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर से मिलीमीटर में जाना है, तो मैंने बताया था अगर नीचे से ऊपर में जाते हैं तो दस से गुणा करते हैं, जितना स्टेप बढ़ते हैं, हाँ? तो ये जस्ट बगल में ही है, पड़ोसी है, तो दस से गुणा करेंगे, यानी हम कह सकते हैं one centimetre equal ten M M, इसलिए ten C M equal ten into ten equal hundred M, hundred M M. ये कोनो हजार बता रहे हैं, कोनो दो हजार बता रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ जा रहे हैं। सुप्रिया समझ में आ रहा है? आ, फरहाना अंसारी, फिजा खान, अमित कुमार, <coughs> प्रिया कुमारी, प्रियंका ठाकुर, सुप्रिया त्रिपाठी, सबको समझ में आ रहा है ना? पी के एन आपको भी आ रहा ना भैया? क्वीन ऑफ हार्ट आपको तो आ ही रहा होगा। आयुषी आप नए नहीं हैं, योगेंद्र सिंह वाली आईडी है, अच्छी बात है, कोई भी है, मुझे नहीं पता कौन है आप, बस आप हैं, मुझे इसी से काफ़ी तसल्ली है। चलिए अगला बताइए, नीचे वाला जो मैंने एक दूसरा वाला पूछा है उसका भी जवाब दे दीजिए, आप लोग कोशिश कर लीजिए। आ, मुझे लगता है ज़्यादा देर नहीं पढ़ाना चाहिए ना, रिवीजन ही तो हो रहा है।
हम्म कर लीजिएगा। चलिए अब इसको ये थोड़ा कठिन भी है, बताना पड़ता है, हटाइए, जाने दीजिए। मज़ेदार मज़ेदार करते हैं, मज़ा जहाँ आती है इसमें सब में मज़ा नहीं आ रही, मुझे खुद ही नहीं मज़ा आ रही, आप लोग कहाँ पढ़ोगे, भाग जाओगे कुछ देर में अभी। चलो तो ये बताओ भाई, यक्स वाई यक्स का स्क्वायर और वन अपान यक्स का स्क्वायर, इनका मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा, कितना आएगा? अर्चना गुप्ता आएगा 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 आएगा, नहीं तो जाएगा कहाँ? कितना आएगा इसको कोशिश करके बताइए। एक किलोमीटर में कितना मिलीमीटर? सबसे बड़ा यही होगा ना। आ, सबसे पहला आंसर आया है फिजा खान का, आ, साना का भी आ गया, दीपेंद्र का भी आ गया, आ, वंशिका कुशवाहा और सुप्रिया त्रिपाठी। अभी इनके मुंह में पानी आ रहा है, कुछ ललचा रही देख देख, पता नहीं कहाँ मिल रहा है इन्हें। चलिए इसमें यक्स का स्क्वायर से यक्स का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये नीचे ऊपर हैं और नीचे ऊपर रहते हैं तो ये हो जाता है ऐसा, यक्स वाई का मल्टीपल हो जाएगा, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला ध्यान दीजिए, एक और बताइए, आ, ये बताओ भैया कि तीन यक्स का स्क्वायर वाई जेड, अगर इसे हम यक्स वाई जेड से डिवाइड कर दें तो कितना आएगा बताइए। रसगुल्ला मिल रहा है, अच्छा है, कितना आएगा बोलिए। इससे इसको क्या करेंगे, भाग करेंगे। ये मैंने आपको बहुत पहले बताया है। देखो भाई सिंपल सी बात है, ये सभी एक एक घात के साथ हैं, इनमें जिनकी जिनकी एक घात है वो खत्म हो जाएंगे और ये बचेंगे तो बचेंगे तीन एक्स। कितना बचेगा, थ्री एक्स बचेगा। रचना साख्या, आकांक्षा गंगवार, वंशिका प्रजापति और वंशिका कुशवाहा, अर्चना गुप्ता, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। कृष्णा सिंह, शिवानी उपाध्याय, आयुषी राजपूत, सही है सबका। इसका मतलब आप लोग अच्छा कर रहे हैं ना। हम्म, आप लोग ये बताइए कि संख्या पंद्रह के कुल कितने अपवर्तक हैं, कितने अपवर्तक हैं ये बोलिए बस। पांच हैं या सात हैं या तीन हैं या दो हैं?
कितने अपवर्तक हैं इसके, फैक्टर कितने हैं बताइएगा। मैंने सिर्फ फैक्टर पूछा है, प्राइम फैक्टर नहीं पूछा है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, संख्या 30 के कितने संभव गुणज हैं, यानी मल्टीपल, बताइए। संख्या 3030 के कितने पॉसिबल मल्टीपल हैं? सिर्फ नंबर बताना है बस, आपको आंसर नहीं बताना है कौन कौन है, वो नहीं मतलब है, समझ रहे हो ना। जैसे कहा जाए कि बताइए मोहित के कितने फ्रेंड हैं, हाँ, तो आपको बता देना 15, ये नहीं बताना कौन कौन है, रोहितवा है, अंशुआ है, फलानवा फलानवा, नाम नहीं बताना, समझ रहे हो ना। जैसे कहा जाए कि सुप्रिया की कितनी सहेलियां हैं, तो बता दीजिए 121, बस इतना ही तो करना है, नाम नहीं बताना है। संभव गुणज, ठीक है, आइए देखते हैं, ट्राई करते हैं। इसके अपवर्तक बताना है ना। देखो पहले तो 1 हो जाएगा, मैं लिख ही देता हूँ 1 3 5, आ, बस 4 ही तो हैं। कितने हैं? 4 ना। 300 के कितने संभव गुणज हैं? देखिए इसके कौन कौन से संभव गुणज हो सकते हैं, समझिए। जैसे 30 को हम ऐसा लिख सकते हैं 1 इंटू थर्टी, अब बार बार 30 नहीं लिखूंगा, ये लिख सकते हैं 10 गुणा 3 लिख सकते हैं, हाँ 3 गुणा 10 लिख सकते हैं, समझते जाना। 5 गुणा 6 लिख सकते हैं, 6 गुणा 5 लिख सकते हैं, तीन दूना छः पंचे तीस, ये भी लिख सकते हैं। ऐसे ऐसे आप इनके ढेर सारे फैक्टर कर वो गुणज लिख सकते हैं, लेकिन आपको निकालना पड़ेगा कुल कितने हैं टोटल। इनको आगे पीछे पीछे आगे करके उलट पलट के उठक पटक के सब करके चेक करना है, तब निकालना है कितने होंगे। समझ में आया ना? हाँ, और क्या क्या पॉसिबल है इनमें? क्यों भाई? आ, पाँच गुणे दो गुणा तीन, ये भी तो पॉसिबल है। ऐसे ऐसे आप ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे हो गए, जितने हो गए ट्राई कर लीजिएगा, ये होगा आंसर, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? नहीं नहीं, बाद में मत पढ़ा करिए। कुछ लोग कह रहे हैं कि हम यहाँ पर ऐसे मजे ले लेते हैं, बाद में पढ़ते हैं। टाइम वेस्ट मत करिए, क्योंकि करोड़ों रुपए खर्चा करके भी आप 5 मिनट का समय नहीं खरीद सकते हैं। और कहते गुरुजी ज्ञान की बात तो बहुत बड़ी बड़ी देते हो, लेकिन कितना टाइम खुद बर्बाद करते हो, सोचो। हाँ, तो भाई ज्ञान देना आसान है, लेकिन खुद को उसमें रखना उतना आसान नहीं है, तो इसलिए टाइम बचाइए। लेकिन हाँ तो कोण पे चलते हैं क्या, त्रिभुज पे चलें? त्रिभुज में चलें? एक क्वेश्चन बता दीजिए, इसमें से कुछ लोग हैं उसी तरह के, आप ही लोगों से है। क्वेश्चन थोड़ा सा अरबजा टाइप का है। बीस अट्ठाईस पैंतीस एक सौ पाँच, चला भैया बतावा, पैंतीस एक सौ पाँच। सभी लोग मिलके एक लासा बताओ, का बतावा क्या भाई? लासा, यानी एलसीएम बताइए फटाफट। ये हमारी अवधी भाषा है हमारे यहाँ की। और हो का हाल बा, ये बा नहीं, सॉरी, अगर बा लगा दिया तो फिर बिहारी कहें भोजपुरिया। और हो का हाल चाल है, ठीक ठाक आहा, पढ़ाई लिखाई सही चलती है कि नहीं? और तू लोग कमेंट में खूब बतियाता ना, मतलब बातचीत करता। चलिए करके बताइए एक बार। 97 तो नहीं आएगा, 97 तो नहीं आएगा। अच्छा कितने लोग समझे ये लैंग्वेज जो मैं अभी बोला? आप लोग को समझ में आ रही थी ना कि हम क्या बोल रहे हैं? इनका एलसीएम आप लोग कर लीजिए फटाफट, 420 आएगा। कितना आएगा? 420 आएगा। ये आप लोग कुछ गड़बड़ कर रहे हो, 420 आएगा। अरे बोलने को हर कोई ऐसे बोलता अपने घर में जहां रहता वहां पर, ये तो घर से बाहर निकलता है तब तेरे का मेरे का करता है, है ना? जैसे होता नहीं कुछ नए नए बच्चे हैं जो शुरू शुरू में शहर जाते हैं पढ़ने, तो लौट के घर जाते हैं तो अपने साथी लोग से या गांव वाले से ऐसे बोलते हैं, हाँ हम तो दिल्ली में पढ़ते हैं, हाँ सुबह चार बजे उठ जाते हैं। तो दादा सुनते हैं, कहते हैं यहाँ आओ, करे का तेरा मेरा लगाया ससुर, दो दिन पहले चला गए मार अंग्रेज हो गए। मतलब आप बोलोगे हिंदी लेकिन लोग क्या बोलेंगे, अंग्रेज हो गए। ये हम लोग का क्या है, सोच समझ है जो भी है, बताइए, इसको मत हटाइए। चलिए अब कुछ और बताइए आप लोग। एक से लेकर बीस तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, सॉरी भाज्य हैं। वन से ट्वेंटी तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, कौन कौन है?
वन से ट्वेंटी तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? मतलब जो सिंगल सिंगल है, डबल नहीं है, समझ रहे हो ना? इसमें से भी कुछ लोग सिंगल हैं, कुछ लोग डबल हैं, और कुछ लोग तो ट्रिपल चौपल होंगे भाई, भगवान जाने। आइए चलिए बात करते हैं। अभाज्य का मतलब क्या है? यानी जो नंबर खुद से और एक से, इन दोनों को छोड़कर और किसी से विभाज्य ना हो, वो क्या होता है? वो अभाज्य होती है, प्राइम फैक्टर होते हैं। एक तरह से ये लोग वफादार जोड़े होते हैं, वफादार प्रेमी जोड़े होते हैं, समझ रहे हो ना? जो सिर्फ दो ही रहते हैं, उनका रिलेशन दो ही में रहता है, मतलब तुम मेरे मैं तुम्हारे बस, और नहीं। और जो भाज्य होता है ना, वो बड़ा धोखेबाज टाइप का होते हैं, वो तुम मेरे भी उनके भी उनके भी उनके भी, बस एक दूसरे को पता ना चले, समझ रहे हो कि नहीं? जैसे अगर हम भाज्य अभाज्य की बात करें एक दो नंबर लेके, तो देखो अगर मैंने सेवन ले लिया ना, तो सेवन के वन और सेवन यही दो फैक्टर हैं, बाकी और कोई फैक्टर नहीं है। इन्हीं को मैंने वफादार बोला था, ईमानदार। अगर मैंने एक नंबर नाइन ले लिया ना, तो भैया इनके दुइये में नहीं है, दुई में काम नहीं चलता है। जिनका वन भी है, थ्री भी है, नाइन भी है। और इनके एक खतरनाक गुरु हैं, इनको ले लिया अगर बारह को, तो इनके उनसे भी ज्यादा हैं, यानी इसका फैक्टर वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, फोर भी है, सिक्स भी है, ट्वेल्व भी है। देख रहे हो कितना है? छह। तो ये क्या है? ये भाज्य संख्याएं हैं, कंपोजिट नंबर हैं, ये अभाज्य हैं। समझ में आया ना? सही बोले हैं ना? देखो जो लोग हरदम हंसते थे इस पे नहीं हंसे, क्योंकि उन लोग को मालूम है सब ये बोला किसको जा रहा है, हकीकत है ना यही। चलिए चलिए, बुरा नहीं मानिएगा, ठीक है, जिसका जितना चले चलाते रहिए, कोई टेंशन की बात नहीं है। <coughs> आगे बढ़े। अब इनमें अगर हम अभाज्य की बात करें तो वन तो ना भाज्य है ना अभाज्य है, हाँ ये साधु संत है, इसमें नहीं आता है। टू से स्टार्ट होता है, टू थ्री फोर नहीं होगा, फाइव सेवन नाइन नहीं होगा, एट नाइन टेन नहीं होगा, इलेवन थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन नहीं होगा, सिक्सटीन नहीं होगा, सेवनटीन और नाइनटीन, <clears throat> ये इतने हैं। <clears throat> समझ में आया ना? देखो अब कुछ लोग जो मैंने कहा नहीं हंस रहे हैं, वो लोग झूठा ही जैसे कहते हैं नहीं, कुछ लोग खिसिया जाते हैं तो झूठा ही से कर लेते हैं, लगता कहाँ हंस रहे हैं, बस वही हाल है। <clears throat> चलिए आगे बढ़े।
<coughs> अब मैं किसी को नहीं बोला, मैं ऐसे ही बोला, आप जो था वो समझ गया। अंदर अंदर गरिया दिया लेकिन तेज से नहीं गरियाया, बस इतनी सी अच्छी बात है। एक से बीस तक की सभी आप लोग अभाज्य तो जान गए, इस तरह से आप भाज्य संख्याएं भी निकाल सकते हो, है ना, भाज्य भी ऐसे ही निकाल सकते हो। आ, भाजकता नियम मैंने पढ़ाया है ना, डिविजिबिलिटी रूल पढ़ाया है ना। <clears throat> सुनिए, रुक जा भाई एक मिनट। क्या ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है या नहीं, बोलिए। क्या ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है या नहीं? क्योंकि मैंने विभाज्यता नियम बताया था, मैंने आपको डिविजिबिलिटी रूल पढ़ाया है, आप लोगों ने पढ़ा है, बताइए <clears throat> यस या नो। और अगर विभाजित है तो भाजक कितना आएगा, वो सॉरी भागफल कितना आएगा, भागफल कितना आएगा बताना जरा, बताना भाई। चलो कोशिश करते रहिए फटाफट। कोई बोल रहा है यस? शिल्पा केसरवानी, अंशिका, आसिता, Pankaj, Dipendra, Shivani, Fiza Khan, status for you, Chandni, Urvashi. ठीक है, आप लोग कोशिश कर रहे हैं, अच्छी बात है। अगर आप लोगों ने BASIC_MATH पढ़ा होगा रात के नौ बजे वाली, तो मैंने पढ़ाया था कि यदि संख्या के अंकों का योगफल तीन से कंप्लीटली डिवाइड है तो ये संख्या तीन से पूरी तरह से विभाजित होगी, अन्यथा नहीं होगी। तो आप इनको जोड़ के देखिए, इक्कीस आएगा ना, इसका मतलब विभाजित है। ठीक है, कुछ एक आध दो और बता दीजिए आप लोग, एक आध दो और बता दीजिए। छोटा सा क्वेश्चन है। एक सर्कल है, वृत्त, हाँ, इसकी त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है। नहीं चौदह तो ज़्यादा हो जाएगा, क्यों ज़्यादा हो जाएगा का? नहीं, चौदह सेंटीमीटर ठीक है। तो इसकी परिधि बताइए कितना होगा, सरकमफ्रेंस बताइए कितना आएगा, सोचिए। मैंने सब पढ़ाया है, अगर आपने पढ़ा होगा ना तो ये सब अभी जल्दी में पढ़ाया, कल ही पढ़ाया, परसों। कितना आएगा ईमानदारी से बताइए, इसकी परिधि कितनी आएगी? कौन बता रहा भाई? पी के एन, पी के एन, ठीक है, कोशिश कर लीजिए। टू पाई आर इसका परिधि बराबर फार्मूला होता है, आप सबको मालूम है। हम्म पाई का मान बाईस बटा सात रखो, आर का मान चौदह रख दो भैया, कट गया ये, एटी एट आएगा। सेंटीमीटर लगाना नहीं भूलना, नहीं तो गलत हो जाएगा। ठीक है, समझ में आवता है ना भाई? चलो इधर आओ फिर। हाँ ये बताइए, ईमानदारी से बताइए, अगर मैंने एक एंगल खींचा, मतलब कोण, हाँ, इसको मैंने ऐसे खींचा, ऐसे ऐसे खींचा, ये बताइए ये नब्बे से बड़ा है या छोटा है? देख के बताइए। अगर मैंने इस पे एक एंगल खींचा, यहाँ पर एक कोण बन रहा है, तो नब्बे से ज्यादा है कम है? झुका है ऐसे, ज्यादा है या कम है? चूंकि यहाँ पर तो कोण वगैरह खींचना सिखा नहीं सकते हैं बोर्ड में, उसके लिए कॉपी में करना पड़ेगा। वैसे मैं पिछली बार सिखाया था, अब की बार भी बता दूंगा। दीपेंद्र, सुप्रिया, शिवानी, अरविंद, यानी आप लोग पढ़े लिखे हो, लिखे पढ़े नहीं हो, सबको मालूम है ना। ये कौन एक सौ अस्सी बता रहा है, एक सौ अस्सी नहीं होगा, नहीं नहीं एक सौ अस्सी नहीं होगा। अच्छा, एक सौ अस्सी अंश के कोण को क्या बोलते हैं, इसका नाम क्या है? एक सौ अस्सी अंश के कोण को बोलते क्या है, इसका क्या नाम है? मुझे लग रहा है कि आज मैंने टाइम है बिताया इसमें ना, लेकिन क्वेश्चन तो बहुत प्रकार के हो गए, कई तरह के हो गए, एक में अनेक हो गए ना। आप लोग वृत्त के कोई दो गुण बता सकते हैं? सर्कल की कोई दो प्रॉपर्टी बताइए। हाँ, कोई दो गुण बताइए जिससे लगे कि हाँ ये सर्कल ही है। समझ रहे हो ना? जैसे हम कहें हमारे कोई दो गुण बताओ, तो आप किसी से बताओगे हाँ भाई एक ऐसे इंसान को जानते हैं जो pvrstudy में पढ़ाता है और वो मैथ पढ़ाता है, तो दो गुण हो गए ना हमारे। एक तो पहला हो गया कि हम pvrstudy में पढ़ाते हैं, दूसरा मैथ पढ़ाते हैं। लेकिन एक और खतरनाक गुण है कि सारी जिम्मेदारियां भी हमें संभालना पड़ता है, इसको आप लोग नहीं जानते होंगे। पचास को रोमन अंक में यल से लिखते हैं, तो इसे पचास धन पाँच लिख सकते हैं। इसका यल और इसका वी, यानी हम कह सकते हैं एल वी। कुछ अधूरा सा नहीं लग रहा है? चलो, कुछ लोग समझे होंगे, कुछ लोग कंफ्यूज में होंगे। अब ये बताइए कि साठ और ये चालीस, इन दोनों के रोमन अंक में एक रिलेशन होता है, बताओ वो कौन सा रिलेशन है? ये दूसरे के बुआ फुफ्फा लगते हैं का ये? हम्म देखिए मैं बताऊंगा, सब बताऊंगा, बस आप लोग आगे बढ़ते चलो, फटाफट बढ़ते चलो, फटाफट। और दूसरा एक और बताओ, एक और भी क्वेश्चन है, अंडर रूट आठ, अंडर रूट पच्चीस और अंडर रूट एक सौ बीस, इन तीनों में कौन रेशनल नंबर है, कौन परिमेय संख्या है? राखी सिंह बताइए, राजेश, इन तीनों में कौन रेशनल नंबर है? बोलिए, मैं बोल रहा हूं, बता रहा हूं, टेंशन मत लीजिए। अगर आपको पढ़ना है इनका सारा बेसिक नियम तो आप जा करके पीछे जो मैं क्लास पढ़ा दिया उनको पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, सब पढ़ाया हूँ, ठीक है। तो ये मैं मिटा देता हूँ, पहला इनका काम खत्म हो गया। देखिए साथियों, एक होता है एल एक्स, एक होता है एक्स एल ना। हम्म, जैसे 30 से हम 40 की ओर अगर आगे बढ़ते हैं, 30 से जब हम 40 की ओर बढ़ते हैं, ये कोनो एक्स एक्स बता रहा है और एल एक्स है, गलत है, ये एक्स एक्स नहीं होगा, गलत है। क्या होगा? देखो एल एक्स, चूंकि जो 60 है ना भाई, देखो समझो 60 को 50 प्लस जा रहा है ना, ये 50 प्लस है ना, और ये 50 माइनस है, यानी ये 50 से ज़्यादा है, ये 50 से कम है। तो 50 का संकेत यल होता है ना, यल फॉर लायन, शेर, तो ये यल पहले इसमें रहेगा, ठीक है, क्लियर, और यक्स बाद में रहेगा। इसमें क्या है, 50 से कम है, तो ये उल्टा हो जाता है, यक्स और यल, ठीक है, समझ में आया ना। यानी इसका मतलब ये है कि आगे 50 आने वाला है, इसका मतलब है 50 पीछे छूट गया, आगे जा रहा है अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन था कि इसमें रेशनल नंबर कौन है। देखो भैया बाबू, मैंने आपको इसका कंसेप्ट बताया था कि वो नंबर जो अंडर रूट में हो या घनमूल के चिन्ह के अंदर हो और उसका पूरी तरह से ना वर्गमूल निकल पाए ना घनमूल निकल पाए, यानी जो चिन्ह लगा हो प्रेजेंट टाइम में उसी की बात करेंगे, तो वो एक अपरिमेय संख्या होती है। इसके अलावा जो सभी सिंबल होते हैं वो भी अपरिमेय संख्या होती है, ठीक है। तो इनका वर्गमूल पूरी तरह से आप नहीं निकाल सकते हो, ये एक परफेक्ट रूट यानी बोलेंगे परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। ये आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, इसका 5 आ जाएगा, बट ये भी ऐसा नहीं है, इसलिए ये रेशनल नंबर है। समझ में आया शर्मा जी? आया समझ में? आयुषी राजपूत, दीपेंद्र यादव, लवकुश शर्मा, हमारे भी ड्राइवर हैं। ऐसी ऐसी बात ये लोग ले आते हैं कि कलेजे को ठंडक मिल जाती है। अच्छा आइए आइए, इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए। ये बताइए कि 70 इकसठ, सतासी। हम्म और अगर हम एक आध उठी और ले लें इनमें जो कम पड़ रहे हैं, 91। इनमें ये बताओ कौन कौन अभाज्य संख्या है, कौन कौन अभाज्य संख्या है बोलिए। कंपोजिट नंबर इनमें से कौन कौन है? गीता जी रोने से तो काम चलता नहीं है, हाँ जीना है तो हंस के जियो, जीवन में एक पल भी रोना ना। देखो गाना नहीं आता फिर भी मैंने कोशिश किया ना। तो क्या करना है, रोइए मत, नीचे नंबर चल रहा है उस पर कांटेक्ट करिए, उस पर कांटेक्ट करिए, BASIC_MATH पढ़िए। मुझसे मुझे पता है आप रो नहीं रहे हैं, होता नहीं जो लोग चैटिंग करते हैं इमोजी भेज दिए रोने वाला, और ले ले मेरा बाबू रोने लगा, लेकिन बाबू तो उधर खाना खा रहा है, वो रो नहीं रहा है, बस वो तुम्हें दिखा रहा है, समझ रहे हो कि नहीं? तो वैसे इमोजी मत भेजो, चलो पढ़ाई करो। इसका सबसे पहला जवाब आया है भाई लौकुश का और मोहित, ठीक है। रत्ना सोनकर, आइए देखते हैं, हम बताते हैं। ये एक कंपोजिट नंबर है, ये क्या है भाई मुझे नहीं पता है, ये भी एक कंपोजिट नंबर है, ये भी है, मतलब 61 को छोड़कर सभी एक कंपोजिट नंबर हैं, सभी अभाज्य संख्याएं हैं, है ना? <clears throat> समझ रहे हो ना भाई? लवकुश शर्मा को परमानेंट ब्लॉक कर दीजिए, इनको हमेशा के लिए ब्लॉक कर दीजिए, क्योंकि ये पढ़ाई के लिए नहीं बने हैं, ये कुछ और काम के लिए बने हैं। वो कहावत सुने नहीं हो, बोल देंगे तो गंदा लगेगा थोड़ा सा, सब गया चली जाएंगे तो फिर पतरिया की चाटे ना, तो ये रहने दो इनको उसके लिए भी। <clears throat> अब चलो अगले में, 112, 121, 131, इनमें क्या कोई अभाज्य संख्या है? हम्म? <clears throat> इनमें क्या कोई प्राइम नंबर है? बोलिए फटाफट बोलिए, आगे चलिए, बोलते रहिए, बढ़ते रहिए। विभाज्यता नियम पढ़ाया हूं क्या आप लोगों में? विभाज्यता नियम नहीं पढ़ाया हूं, इसमें मैं आपको फ्रैक्शन पढ़ाया हूं ना, उचित और अनुचित भिन्न पढ़ाया हूं। कमेंट पे ध्यान देने से दिमाग डिस्टर्ब होता, नहीं पढ़ूंगा, अब जाओ। चलो ये बताओ भाई कि तीन बटा पाँच और सात बटा नौ, इनमें कौन प्रॉपर फ्रैक्शन है? बोलिए।
अगर इनको हम ए लिख दें, इनको बी लिख दें, तो इनमें प्रॉपर फ्रैक्शन यानी उचित भिन्न कौन होगा? बताइए जरा, बताइए कौन होगा? <coughs> महादेव ठंडा रहिए, नाम तो आपका प्रभु का है, मैं कुछ बोल भी नहीं सकता इसलिए डर भी रहा हूँ, लेकिन काम तो आपका नहीं लग रहा है। <coughs> चलिए आगे बढ़ें, कमेंट करते रहिए, फटाफट अपनी बात बताते रहिए। <coughs> ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड। साथियों मैंने आपको बताया था कि वो फ्रैक्शन दोनों एक जैसे है का, ये ये दोनों प्रॉपर फ्रैक्शन है, दोनों उचित भिन्न है, ये दोनों उचित भिन्न है, क्योंकि इनमें क्या है <coughs> हर बड़ा है अंश छोटा है, हर बड़ा है अंश छोटा है। जिस भिन्न का हर बड़ा और अंश छोटा होता है वो प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाती है। नीचे नंबर चल रहा है, जिनको कोई इंक्वायरी करना उस पर संपर्क करें। यहाँ पर पढ़ाते समय मैं किसी का कोई प्रकार का बातचीत या इंक्वायरी का जवाब नहीं दूंगा, निवेदन है। हाँ? नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करिए, खूब बुझाइए, खूब ओझाई करिए, जो जो पूछना सब पूछिए, समझ रहे हो ना, लेकिन यहाँ पे ठंडे रहो, पढ़ो बस। अच्छा अब देखो थर्टी टू अपान फाइव और ट्वेंटी फाइव अपान थर्टी एट, इनमें से क्या कोई मिश्रित भिन्न बन सकता है? क्या कोई मिश्रित भिन्न यानी कि मिक्स्ड फ्रैक्शन बन सकता है? बताइए, जवाब दीजिए। देखिए ये रिवीजन क्लास है, इसमें सिर्फ रिवीजन हो रहा है, इसमें कुछ नया नहीं पढ़ाया जाएगा। जो पढ़ाया गया है उसी के बारे में थोड़ा हल्के हल्के में रिवाइज कर दिया जाएगा। पढ़ लो बच्चा, पढ़ लो बाबू, पढ़ लो। इलेवेंथ वाले भी पढ़ लें, इलेवेंथ में हो या टेंथ में हो, किसी भी क्लास में हो, पढ़ लीजिए, निवेदन है आपसे, पढ़िए, सबके काम का है। जिनको भी गणित सीखना है सबके लिए है, सबके लिए है। ठीक है, आगे बढ़ें। हाँ, इसमें कोई मिक्स फ्रैक्शन है, कोई मिक्स फ्रैक्शन है, ये आपको बताना है। हम्म, तो ये मिक्स फ्रैक्शन है क्योंकि ये क्या है, अनुचित भिन्न भी है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसे मिश्र भिन्न में बनाया जा सकता है। ठीक है, क्लियर? और वैसे आप लोग भिन्न कितनी प्रकार की पढ़े हैं? मैंने आपको फ्रैक्शन पढ़ाया है ना, कितनी प्रकार का पढ़ा है आप लोगों ने? हाँ, भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा भाग भी डीएलएड की परीक्षा में आएगा, भिन्नों का एलसीएम एचसीएफ भी आएगा। हम्म, आइए कमेंट में उधर रख देता हूँ साइड में, अब नहीं देखूंगा किसी का, देखूंगा ही नहीं, दिमाग चाट के चटनी बना दियो तुम लोग। चलो कमेंट नहीं देखूंगा। देखिए अब इसमें बताइए, तीन बटा पाँच और धन आठ बटा सात, इनको जोड़ना है तो कितना आएगा, जोड़ के बताइए। चलिए जल्दी करिए, बोलिए कितना आएगा। ये क्लास यूपी डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर के सिलेबस पर आधारित चल रही है, उनका जो लेवल है उसी के आगे पीछे ये क्लास चलेगी। इसमें ना तो कुछ हाई फाई करेंगे ना बहुत कम, ठीक है साथियों। इनको जोड़ना बता देता हूँ। क्रॉस मल्टीपल और एलसीएम दो विधि होती है। क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो ये सात त्रिक इक्कीस और बीच में प्लस है तो प्लस, और ये पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, और ये पाँच सत्ता पैंतीस। फाइनल में इकसठ बटा पैंतीस इसका आंसर आएगा। इसमें आप कुछ और भी सिंप्लीफाई कर सकते हो तो कर लो, और नहीं कर सकते हो तो छोड़ दो ईमानदारी से, बेइज्जती ना करो। तीन बटा चार धन पाँच बटा चार, इनको जोड़ना और भी आसान है कि नहीं, है ना। आप लोगों के पाठ्यक्रम में इसी लेवल का क्वेश्चन है, इसलिए मैं कोई हाई फाई नहीं करवा रहा हूँ। इनको भी आप लोगों को जोड़ना है, ऐसे ही क्रॉस मल्टीपल कर लीजिए, हम्म, क्रॉस मल्टीपल कर लीजिए, या फिर आप एलसीएम करके भी कर सकते हो। क्लियर, ठीक है। तो ये भिन्नों का जोड़ना घटाना है, इसमें गुणा भाग भी है, वो भी मैं बता देता हूँ, थोड़ा बहुत ट्राई कर लेना। आप कहोगे इतना बड़ा का दे दिए कौन करेगा, कोशिश करोगे आएगा। ये हमारे खोपड़ी में तीन बसा है, तीन बार बार क्यों लिखता भाई, ध्यान देना आप। इनको क्या करना, मल्टीपल करना है। साथियों इस तरह का जो क्वेश्चन होता है ना, उनको हल करना बहुत आसान होता है। इनको हल करना बहुत आसान है क्योंकि देखो ये एक दूसरे में छिपे हुए हैं पहले से। जैसे चौंतीस दूना अड़सठ होता है ना, और तिरालीस दूना छियासी होता है। फाइनल में देखो तो यहाँ पे वन आया, यहाँ पे वन आया, यहाँ पे टू, यहाँ पे टू, यानी टू का टू में वन का वन में मल्टीपल करो तो टू बटा टू आएगा, ये कटेगा तो वन आएगा। कितना आसान है ना।
आसान है ना भैया? Anshul Shukla, status for you, army lover boy, Farhana Ansari. इस तरह का आप लोगों को फ्रैक्शन दिया गया था, इसे आप लोग कर लेना। ये सब आप लोग पढ़े हैं। इस समय रिवीजन क्लास चल रही है, रिवीजन क्लास चल रही है क्योंकि मैंने कॉन्सेप्ट वाली क्लास पढ़ा दिया है पहले से, सिलेबस ख़त्म हो गया है। एक और बताइए, 1.25 अपान पंद्रह और धन एक बटा टू पॉइंट फाइव, इसको कितने लोग कर लेंगे ईमानदारी से बताओ, बताओ कितना आएगा, करके बोलो फटाफट। देखिए आप लोगों को सिर्फ ट्राई करना है। वो गीता पढ़े हो ना, पढ़े नहीं कम से कम सुने तो हो। अभी किसी भी भाई आप लोग धर्म समुदाय से हैं, कहीं से भी हैं, जहाँ भी अच्छी जानकारी मिले उसको लेना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए दूसरे जाति का है, दूसरे धर्म का है, या दूसरे समुदाय का है, या कैसा वैसा। जानकारी कहीं से भी मिले, हाँ रास्ते में जा रहे हो, गंदे नाले में भी अगर कोई अच्छी चीज़ पड़ी है तो निकाल लेना चाहिए, समझ रहे हो ना। तो ये मत सोचो कोई चीज़ की खराब है या सही है। अब इसकी कंपेयर आप जो मैं गीता और कुरान या कोई भी पवित्र ग्रंथों के बारे में बोला उससे मत करना, हाँ क्यों गंदा है, वो तो इतना साफ है कि उतना साफ हम लोग नहीं है, धरती पे कुछ है ही नहीं उतना साफ। आगे बढ़ें, ठीक है, सभी कर लेंगे। कुछ लोग इसमें कंफ्यूजन में हैं तो मैं बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर दो अंक पर दशमलव है साथियों, तो दो अंक पर दशमलव है, सबसे पहले आप दशमलव हटाओगे, नीचे ऊपर सौ से गुणा करोगे, हम्म तो नीचे सौ से गुणा करोगे तो दो जीरो इसमें बढ़ जाएगा, और ऊपर क्या होगा, ऊपर से दशमलव हट जाएगा। ये आपको बेसिक पढ़ाया हूँ, आप सभी जानते हो। वैसे उसमें हो जाएगा, ऊपर दस हो जाएगा, नीचे पच्चीस ही रह जाएगा, हाँ ये चीज़ बन जाएगा। अब तो इसको हल कर लोगे ना, कर लोगे ना? अंशु शुक्ला तुम्हें ब्लॉक कर दें, हम्म पता नहीं कहाँ से पैदा हो जाते हैं, पता नहीं लॉकडाउन वाले हैं का, ये सब बड़ा हैरान करके रखे। हाँ एक के बाद लिखते रहते हैं, लिखते रहते हैं, लिखते रहते हैं, लिखते रहते हैं, डंडा कर देते हैं। इनको लगता है कि हम ज़्यादा बार लिखेंगे तो बोलेंगे। समझ में आया ना सभी को, इसको कर लेना। अब आगे कुछ बढ़ते हैं। हम्म ये बताइए, अरे बार बार थ्री थ्री आ रहा है, ये काहे को आ रहा है? अब मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से हटाना चाहता हूँ, आप लोग बताओ मुझे। Twenty five upon one eight eighteen व सेवन अपान नाइन, इनका एलसीएम बताओ कितना आएगा?
इनका एलसीएम कितना आएगा? बोलिए फटाफट, इनका एलसीएम कितना आएगा? चलो भाई जल्दी करो, फटाफट बोलो कितना आएगा इनका एलसीएम। हम्म, आप लोग डाटा बचा के रखा करिए जिनको पढ़ना है इंटरनेट, शाम तक कुछ लोगों का नेट खत्म हो जाता है। ठीक है, आइए मैं बताता हूँ। देखिए साथियों, इसका मैंने सूत्र बताया था, अगर इस तरह से आपको एलसीएम निकालना है तो अंशों का एलसीएम नीचे हरों का एचसीएफ करेंगे। ठीक है, ये आप सबको मालूम है। अंशों का एलसीएम धन हरों का एचसीएफ करेंगे। ठीक है, क्लियर, बात पक्की ना? तो कर लीजिए। 25 और 7 का एलसीएम करेंगे साथियों, वो छोटी से छोटी संख्या जिसको 25 और 7 दोनों से भाग देने पे कट जाए तो वो इनका गुणनफल होगा, क्योंकि दोनों संख्याएं क्या हैं, सह अभाज्य हैं। सह अभाज्य वो होती हैं जिन्हें इंग्लिश में को प्राइम बोलते हैं, जिनका फैक्टर वन के सिवा और कुछ ना हो। हम्म, तेरे सिवा नहीं मेरा कोई दूजा। तो सात का गुणा करेंगे, सात पचे पैंतीस, हासिल तीन, और सात दूना चौदह, तीन सत्रह, एक सौ पचहत्तर। इनका अगर हम लोग एच सी एफ करेंगे, वो बड़ी से बड़ी गिनती जिनसे ये दोनों कट जाएं तो तीन होगा, तो one seventy five upon three आएगा ना। ना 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 ना, बड़ी से बड़ी गिनती तो तीन नहीं होगा, नौ होगा, नाइन होगा ना, नौ होगा, नौ, एच सी एफ नौ आएगा इन दोनों का। शिवानी उपाध्याय, देखिए नाइन होगा, नाइन। क्यों? क्योंकि हमें एटीन और नाइन का, देखो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन वाली बात जो थी, इनका एच सी एफ निकालना है ना। एच सी एफ मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो बड़े से बड़ा फैक्टर जिससे ये दोनों कंप्लीटली डिवाइड हो सकें, पूरी तरह से कट सकें, तो वो संख्या नौ होगी, नौ से दोनों कट जाएंगे पूरा पूरा, है ना। इस पर किसी को कोई डाउट, कोई परेशानी तो बताइए। कोई परेशानी नहीं ना? ना कोई टेंशन नहीं ना? सभी साथियों से एक विनम्र निवेदन है, जल्दी से क्लास को लाइक कर दीजिए, फटाफट लाइक करिए, देर मत करिए। जितने भी साथी कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि वो कमेंट कर पाएँ। ठीक है, हम्म, चलो भैया, दो बटा पाँच परसेंट को साधारण भिन्न में बदलो।
इसको साधारण भिन्न में बदल के बताओ कितना आएगा, कितना आएगा? कोशिश करिए और मुझे बताइए कितना आएगा एक बार। आयुषी राजपूत, इंद्रेश मौर्य, हम्म ठीक है। आइए, इसमें परसेंटेज का चिन्ह पहले से लगा है, एक बार फिर से याद दिला दूं, आप लोग अभ्यास प्रश्न कर रहे हैं, इसमें अलग अलग तरह के बहुत सारे प्रश्न होंगे, एक प्रकार से खिचड़ी है, हाँ? इसमें दाल चावल सब्जी नमक मसाला सब मिला है, तो एक जैसे क्वेश्चन नहीं रहेंगे। अगर परसेंटेज का चिन्ह लगा है, हटाना है, तो मैंने आपको बताया था अगर चिन्ह हटाना है तो सौ से भाग करना है। अगर परसेंटेज का चिन्ह लगाना होता तो सौ से गुणा करते, तो इसमें सौ से भाग करेंगे, इसमें सौ से भाग करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, यानी ये पहले से भिन्न के रूप में है, जोड़ीदार है, ये बेचारा अकेला है, तो क्या करते हैं इसको, जो अकेला रहता है उसकी सांत्वना के लिए उसके पास वन रख देते हैं। अब इसको भी लग रहा है हम भी डबल हो गए हैं, हाँ। और जब ये डबल हो गया तो क्या करेगा ये, दो बटा पाँच ऊपर वाला भिन्न वैसे लिख देंगे, गुणा का चिन्ह लगाएंगे, ये पलट जाएगा, है ना, जब डबल हो जाएंगे तो पलटी मर जाएंगे, तो ये भैया ऊपर आ जाएंगे, ये अरे ऊपर तो पहले से रहे, ये नीचे आ जाएंगे, ये ऊपर। ये इस तरह से हल करते हैं जब दो भिन्न नीचे ऊपर हो तब। समझ में आया? चलिए अंशु शुक्ला को भी ब्लॉक कर दीजिए पाँच मिनट के लिए, अगर पाँच मिनट बाद इनकी अकल ठिकाने आ गई तो ठीक है, नहीं तो इनको परमानेंट ब्लॉक कर दीजिएगा। अंशुल कुमार को, सॉरी अंशुल कुमार, अंशुल कुमार को पाँच मिनट के लिए ब्लॉक करिए, अगर नहीं सुधरते हैं तो हर हरदम के लिए ब्लॉक। इनको हल कर लीजिए साथियों, आप यहाँ से पाओगे कि दो से काटोगे, दो पंचे दस, zero, one upon two five zero, एक बटा दो सौ पचास आएगा, एक बटा दो सौ पचास आएगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई परेशानी है तो बता दो मुझे, नहीं ना? सभी कर लोगे? भिन्न क्या है आप लोग जानते हो? भिन्न क्या है जानते हो तो चलो आ जाओ। ये एक है आलू, आलू मतलब जानते हो पोटैटो। अब मैं अंडा बोलता तो कुछ लोग गुस्सा ही जाते हैं कि हम तो अंडा ना खाते हैं, छी छी छी। तो ये आलू है, आलू हर कोई खाता है ना। चलो भैया, इस आलू में मैंने कई पार्ट कर दिए, हम्म, क्योंकि हम लोग किसान परिवार से आते हैं तो आलू हम लोग के यहाँ बोई जाती है काट काट के, एक में दो करा जाता है, ज़्यादा नहीं। तो ये बताओ अगर इतनी आलू जो है इसमें सड़ी निकली, कितनी? इतनी, हम्म, इसे भिन्न के रूप में लिखना है तो हम कैसे दिखाएंगे कि कितना भिन्न आलू सड़ी है। जैसे छः बटा आठ सड़ी है, या दो बटा पाँच सड़ गई है भैया, या एक बटा तीन सड़ गई है। इस आलू का कितना भाग सड़ गया है बोलो। हम्म, इसको आप फ्रैक्शन के रूप में दिखाएंगे, यही मैंने पढ़ाया था भिन्न के बेसिक कंसेप्ट में। कितना? नेहा वर्मा बता रही वन अपान फोर। और कोई एनीवन? भाई नेहा जी ने दो बार बता दिया। प्रियंका ठाकुर, आयुषी राजपूत और प्रीति क्रिएशन वन अपान फोर। अच्छा, जब एक बटा चार सड़ गई है भैया तो कितनी अच्छी बची है। इस पोटैटो का, आलू का कितना भाग है जो सही है, मतलब चटनी वटनी बनाने लायक बचा है कितना? आलू की चटनी बनती है का? देखिए वन अपान फोर भाग सड़ गया, ये तो बात सही है, पक्का है। कैसे होता है वो मैं अभी सब बताऊंगा। बचा हुआ भाग की बात करें तो तीन बटा चार, तीन बटा चार, ठीक है, थ्री अपान फोर। देखो टोटल इसके पहले देखेंगे कितने पार्ट हैं, तो एक दो तीन चार पार्ट थे, चार पार्ट टोटल है ना। तो अगर हम कुछ भी करेंगे तो नीचे फोर जरूर लिखेंगे। अब हमें निकालना था कि कितना भाग इसका सड़ गया, कितना खराब हो गया है, तो वो कितना है, केवल एक है तो खराब हुआ है ना, कितने में से, चार में से, टोटल चार थे, चार में से एक खराब हुआ है। जैसे देखो कोई चार भाई हो, एक उसमें नालायक निकल गया, महा दुष्ट टाइप का, तो वो क्या है, अपने सभी भाइयों का वन अपान फोर है। जैसे होता नहीं बंटवारा वटवारा होता है, धन दौलत संपत्ति गृह मतलब खेत वगैरह का बांटा बांटा जाता है, कहता ना तुम्हारा एक बटा चार हिस्सा मिलेगा। सुने हो ना ऐसा, दादा चाचा में सुने होगे, ताऊ में सुने होगे, अगल बगल सुने होगे, नहीं सुने हो तभी सुन लोगे कुछ दिन बाद, सब्र रखो। हाँ, तो ये कितना है, वन अपान फोर। लेकिन जो बचा हुआ वो कितना है, पहले तो फोर लिखोगे नीचे क्योंकि टोटल फोर हिस्सा लगा है, फिर बचा कितना है, एक दो तीन, तो तीन हो जाएगा। यानी तीन बटा चार भाग इसका सही है, एक बटा चार भाग खराब है। जिन लोगों के दिमाग में कुछ चल रहा है कि ये सही है कि गलत है, वो देखें इधर, इन दोनों को हम जोड़ दें तो एक आना चाहिए। हाँ, मैं और तुम जब हम हो जाते, देखो यहाँ पे हम जो कैसे इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये फोर अपान भाई थ्री में वन ऐड होगा फोर हो जाएगा, फोर अपान फोर यानी फाइनल में वन आ जाएगा फिर से। इसका मतलब ये सही था ना, ये क्या था, सही था ना।
समझ में आया? नौशाद खान कह रहे हैं ब्रेकअप हो गया, क्या करें भाई, सबका जिम्मेदारी मैंने ही ले रखा है कहा। हाँ यहाँ अपना तो संभल नहीं रहा है, हो गया, कहीं और ट्राई करो, और क्या कहें तुम्हें। हम्म आप बचाए रहे ना, नहीं लात घूसा खा जाओ कहीं। चलो ये हो गया। <clears throat> अच्छा ठीक है, इसमें एक चीज़ और बताइए, समझिए, अगर इसके और भी हिस्सेदार आ गए भैया, कुछ लोग और कहीं से टपक गए, तब अब इसमें से तीन हिस्सा इसका कलरफुल हो गया, मतलब सड़ गया इस आलू का भाई। <clears throat> तो ये बताओ अब कितना भाग इसका खराब हो गया, कितना भाग खराब हो गया बताइए। <clears throat> देखिए पहली बात तो इसमें जो पार्ट थे वो बढ़ा दिए गए, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः भाग हो गए। अब कितने हो गए, छः भाग हो गए ना। तो हमें तो सबसे पहले नीचे छः लिखना है किसी भी दशा में, क्योंकि टोटल छः हिस्से हैं। अब कितने खराब हुए हैं वो देखना है, एक दो तीन, तीन हिस्सा खराब हुआ है तो हम लिखेंगे तीन बटा छः, ठीक है। प्रभा दीपक, नेहा वर्मा, सरिता देवी, पी के वर्मा, पी के वर्मा, मतलब पी के वर्मा बने हो, चलो ठीक है। अगर सही वाले भाग की बात करें तो ये भी तीन बच रहा है, तो ये भी तीन बटा छः होगा। अगर हम तीन बटा छः में तीन बटा छः जोड़ेंगे तो एक आ जाएगा। समझ में आया ना? हाँ, अभी आलू पूरी तरह सड़ गई, इसको हटा दो यहाँ से, नहीं तो अब बदबू आने लगेगी इसमें से। देखो मैथ वाले क्या क्या होते हैं ना, क्या क्या मान के क्या क्या कर जाते हैं। पढ़ाई तो सब कुछ हो भैया, इसमें से थोड़ा बहुत रिवीजन करना है। हाँ तो ये बताओ आप लोग ईमानदारी से, ईमानदारी से बताओ भाई, ईमानदारी से मतलब समझ रहे हो, ईमानदारी तो लोगों के पास आजकल बची है नहीं, लेकिन बोलते हर कोई है। ये बताइए कि संख्या 28 के कितने अपवर्तक हैं? अपवर्तक हैं यानी फैक्टर हैं। 28 के मैक्सिमम कितने फैक्टर हैं बोलिए, कोशिश करिए और उनके नाम भी बता दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहे। हाँ जैसे कहें आपके कितने हैं, मतलब क्या, आप खुद ही सोचो मैं क्या बोल सकता हूँ। तो अक्सर लोग बोलते हैं बस एक, तुम्हारे अलावा नहीं।
लेकिन बात गलत होती है। चलो, जो लोग यहाँ पे काफ़ी तकलीफ में थे उन्हें थोड़ा तसल्ली मिली होगी। एक और सुनिए, एक और सुनिए। आ, वो क्या है कि हम एक और कुछ पूछने वाले थे, ये इनका मल्टीपल कर लोगे आप लोग? इनके अगर हम अपवर्तक की बात करें, फैक्टर की बात करें साथियों, तो क्या होगा? ये कितने कितने नंबर से किससे किससे कंप्लीटली डिवाइड होगा, हमें उन्हीं को फाइंड करना है। तो ये वन से भी होगा, टू से भी होगा, थ्री से तो होगा नहीं, फोर फाइव फोर से होगा, हम्म फाइव से नहीं होगा, सिक्स नहीं होगा, सेवन से होगा, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, अब कहीं नहीं होगा, फोर्टीन से होगा और ट्वेंटी एट से होगा ना। मैंने आपको बताया था जब भाज्य और अभाज्य संख्या बताया था ना, भाज्य और अभाज्य संख्या में मैंने एक अजीब टाइप का एग्जाम्पल दिया था आपको, हाँ, ईमानदार और बेईमान, है ना, ईमानदार और धोखेबाज, वफादार और बेवफा, बताया था ना, बताया था ना कि जिनका दो ही लोगों में काम चल जाता है, मतलब दो ही लोग हैं आपस में, वो ये भाज्य में आते हैं, और जिनका चारों लोग से नहीं काम चलता है वो अभाज्य में, उल्टा हो जा रहा है, वो भाज्य में आते हैं और ये अभाज्य में आते हैं। ठीक है, तो क्या रहना जिंदगी में, भाज्य रहना नहीं है, अभाज्य रहना है। लेकिन कुछ लोगों की बात ही अलग है। जो लोग हमारी सारी क्लास देख रहे होंगे वो हमारे सारे मतलब समझ रहे होंगे, मैं जो बोल रहा हूँ, जो पढ़ा रहा हूँ। और जो लोग कभी-कभी आते हैं वो ऐसे कहेंगे पागल है ये, पागल है, है ना। अगले प्रश्न पे आगे बढ़े। मैंने पूछा था इसके कितने अपवर्तक हैं, तो भैया इनके फैक्टर की बात करें तो टोटल छः फैक्टर थे। कितने थे? छः होगा ना। हाँ, इनका अगर बात करें मल्टीपल की तो एक्स का इसमें गुणा करेंगे तो ये घातें जुड़ जाएंगी, घात तीन हो जाएगा, ये तीन एक्स हो जाएगा, ये हो गया खत्म। ठीक है, किसी को कोई डाउट तो बताइए। नहीं ना? सिक्स नाइन नाइन और थ्री टू फोर का एच सी एफ बताओ। सिक्स नाइन नाइन व थ्री टू फोर, इनका एच सी एफ बताओ ईमानदारी से कितना आएगा, जल्दी करिए कितना आएगा, जरा सोच के बताइए एच सी एफ कितना आएगा इनका। कोर्स सेमेस्टर सिलेबस तो आपका खत्म हो गया है, लेकिन इसमें हम लोग कुछ रिवीजन कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, आपको पता है ना। तो ये बताइए कि तीन बटा सात और पाँच बटा नौ, इनमें कौन सी भिन्न बड़ी है?
बताइए, जवाब दीजिए, इसमें से कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है और कौन सा छोटा है? आपको सिर्फ लार्जेस्ट फ्रैक्शन बतानी है, कौन सी बड़ी है, जवाब दीजिए। प्रियंका कुमारी, आयुषी राजपूत, मोहित, आशुतोष, पूर्णिमा त्रिवेदी, रुचि यादव, अन्नू शुक्ला, विकास गहलोत, आशिता कुमारी, बिमलेश, सबका कमेंट आ रहा है। ठीक है, थ्री अपान सेवन को लोग कह रहे हैं कि बड़ा है, लेकिन कैसे जान गए, कैसे जान गए? कोई तरीका लगाया? मैं सब बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा, टेंशन नहीं लेना, जाना नहीं कहीं छोड़ के। हाँ चलो, क्योंकि बड़ी मुसीबत होती है आप लोग चले जाओगे तो भाई। अब ये बताओ, एक बटा तीन और दो बटा पाँच, इन दोनों में कौन छोटा है? इन दोनों में कौन छोटा है बताइए, जवाब दीजिए, कौन छोटा है? पढ़ाई कर लीजिए मिस्टर, इंक्वायरी करना है तो नंबर नीचे दिया गया उस पर कांटेक्ट करना, ठीक है। अभी सिर्फ पढ़ लीजिए शांति से, अपने आप को थोड़ा संभाल के रखिए। चलिए मैं पूरा कंसेप्ट बताता हूँ, मैं थोड़ा सा कुछ बदल रहा था यहाँ पे, हाँ हाँ थोड़ा अच्छा लगे, गंदा सा लग रहा था। भाई अमरेश कुमार को ब्लॉक करिए, अमरेश को तुरंत ब्लॉक करिए। पहला तरीका, इनके हर का एलसीएम लेंगे, इनके हर का क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। तो इनका एलसीएम साथियों कितना आएगा, सेवन और नाइन का सिक्सटी थ्री आएगा ना। तो ये सिक्सटी थ्री हम दो जगह लिखते हैं ऐसे। अब सिक्सटी थ्री में क्या करेंगे, इस सात से भाग करेंगे तो सात नवाई तिरसठ, तो नौ का तीन में गुणा करेंगे, नौ त्रिक सत्ताईस। वही तरीका यहाँ हो जाएगा। नौ से जब भाग करोगे सिक्सटी थ्री में सात आएगा, सात का पाँच में गुणा करोगे पैंतीस आएगा। अब ये कौन बड़ा है भाई, सत्ताईस रुपया में तिरसठ लोग को बांटना है और पैंतीस में तिरसठ को बांटना है, तो जिसमें ज्यादा ज्यादा माल है उसी में तो ज्यादा ज्यादा मिलेगा। ये लोग सब गलत बताए थे ना पहले, हाँ? ये बड़ा है, पांच बटा नौ बड़ा है गधों, ये छोटा था, पांच बटा नौ बड़ा है, जो पहले तीन बटा सात तीन बटा सात बताया था उसका सबका गलत है। समझ में आया ना? हम्म, आया समझ में कि नहीं? लिखिए फटाफट। कुछ तरीके से करते हैं ना, ऐसे नहीं हवा में बोल देते हैं कि ये है वो है ऐसा वैसा, नहीं।
इसमें भी ऐसे ही करेंगे, इन दोनों का पहले एलसीएम लेंगे, एलसीएम टेन आएगा तो इस टेन को दो जगह लिखेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो एलसीएम आया है साथियों उस एलसीएम में, एलसीएम टेन कौन बताया? अरे भाई तीन पचे पंद्रह आएगा, आप एलसीएम निकाल लो, पंद्रह आएगा, टेन नहीं आएगा। इस एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे, तो साथियों जब तीन से भाग पंद्रह में करोगे तो तीन पचे पंद्रह ना, तो पांच बार जाएगा ना, उस पांच को पकड़ के लाओगे, इसके अंश में गुणा करोगे तो पांच एक कम पांच। वही तरीका इधर भी होगा, पांच से भाग करेंगे एलसीएम में, एलसीएम पंद्रह आया था, पांच का भाग करोगे तीन बार जाएगा, और फिर क्या होगा, तीन का गुणा कर दोगे, तीन दूना छह। देखो यहाँ पर छह चॉकलेट में पंद्रह लोग को बांटना है, यहाँ पर पांच में पंद्रह को बांटना है, तो जिसमें ज्यादा है उसी में तो ज्यादा ज्यादा मिलेगा, हाँ जिसमें ज्यादा है उसी में तो ज्यादा ज्यादा मिलेगा, तो तो फिर क्या, फिर क्या, कुछ नहीं, यानी ये बड़ा है ये छोटा है। रचना साक्या जी गुड इवनिंग, रोशन कुमारी हाँ ठीक है, ओके है, चलो समझ गए। तो इस तरह से आप फ्रैक्शन में छोटा बड़ा निकाल लेंगे ना। अगर इसमें हम कहें इनको आरोही अवरोही क्रम में लिखना है, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो कैसे करेंगे बताओ, कर लोगे कि नहीं भैया? हम्म, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर कर लोगे कि नहीं? आप लोग मुझे करके बताओ। चलो चलिए बताइए इनका असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर। सात बटा दो और एक बटा तीन का आरोही क्रम, आरोही क्रम बताइए, असेंडिंग ऑर्डर। सभी ट्राई करिए, मैं एक मिनट में पानी लेके आता हूँ। यहाँ पे लोग बंद करके चले गए अभी अभी जो थे। हम्म, लाता हूँ। आप लोग जल्दी से बताओ, कोई भी कंफ्यूज नहीं होगा, ठीक है।
चलो ठीक है, सभी बता लिए, कोशिश कर लिए। हिमांशु शुक्ला, प्रगति शर्मा, ठीक है, कोशिश किया आप लोगों ने। आइए बताता हूँ। कुछ ज़्यादा चमक रहा है क्या? कुछ ज़्यादा लाइट पड़ रही है क्या भाई? मुझे तो लग रहा है सही जा रहा है। देखिए साथियों, सबसे पहले हम इसमें समझेंगे कौन भिन्न बड़ी है कौन छोटी है। उसके लिए सबका एलसीएम करेंगे। तो इन सारे नंबर का आप एलसीएम कर लेंगे तो कितना आएगा, पहले तो एक ही बार में करेंगे ना साथियों। इनका एलसीएम अगर हमें जल्दी से निकालना है तो हम कुछ इस तरह करेंगे, तीन नौ दो और सात, तीन नौ दो और सात। तो इनको जब हम तीन से काटेंगे आपको पता है, तो एक बार में ये तीन खत्म हो जाएगा, तीन आएगा, फिर से दोबारा तीन से काटेंगे, यानी दो बार तीन मिलेगा, दो बार तीन मिलेगा। कहने का मतलब अगर मोटा मोटा हम बात करें कि तीन और नौ का एलसीएम बताओ तो क्या होता, नौ होता ना। तो नौ का गुणा करना है, नौ दूना अठारह, अठारह सत्ते कितना होगा, एक सौ छब्बीस ना। चलो बता देता हूँ, देखो ये तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, दो और सात, फिर तीन से काटोगे, तीन त्रिका नौ, नौ दूना अठारह, या ऐसे कर लो दो सत्ते चौदह, चौदह तिया बयालीस, बयालीस तीन दूना छः, तीन चौक बारह, एक सौ छब्बीस। तो वन ट्वेंटी सिक्स हम नीचे लिखेंगे ऐसे, कितनी बार लिखेंगे, जितनी हमारी भिन्ने हैं उतनी बार लिखेंगे। ये इनको हल करने का बेसिक तरीका है, ठीक है, समझ में आया ना। चलो अब साथियों सात से हम भाग करेंगे एलसीएम में। आप सात से भाग करोगे एलसीएम में, एलसीएम 126 आया है तो सात एक कम सात घटाओगे तो पाँच आएगा और छः उतार लोगे तो सात अठे छप्पन, अठारह आएगा, अठारह तिहाई चौवन। जो भागफल आएगा उसको अंश में मल्टीपल करते हैं, तो अठारह तिहा चौवन। ये तरीका है बेसिक, ठीक है, समझो। अब दूसरी भिन्न में आप नौ से भाग करोगे इसको तो नौ एक कम नौ घटाने पर कितना आएगा, तीन, नौ तीन बारह होता है ना, तो छत्तीस, तो नौ चौक छत्तीस ना, यानी एक और चार, कहने का मतलब चौदह आएगा, चौदह पंचे सत्तर। कुछ लोग कंफ्यूजन में हैं, उनको दिखा देता हूँ कैसे आएगा। भाई भाग करके देख लो ना, हम्म भाग करके देख लो। चौदह नौ एक सौ छब्बीस होता है ना, नौ चौक छत्तीस, नौ एक कम नौ तीन बारह।
उसी तरह से इसमें करेंगे, दो का भाग करेंगे 136 में तो दो छंग बारह और दो एक कम दो, इकसठ आएगा। इकसठ जो आएगा साथियों, क्या करोगे, उस इकसठ में सात का गुणा करोगे तो सात एक कम सात, सात छंग बयालीस। समझते चलो पूरी कहानी क्या है, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा भाई? इसी तरीके से क्या करेंगे, 126 से क्या करेंगे, 126 में तीन का भाग करेंगे तो तीन चौक बारह, तीन दूना छह, बयालीस आएगा। बयालीस का एक में गुणा करोगे बयालीस। अब इनके सभी के हर बराबर हैं तो हम इनमें कंपेयर कर सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। बोलो, कंपेयर कर सकते हैं ना आप, कौन बड़ा है कौन छोटा है, बोलो, कर सकते हैं ना? तो कौन बड़ा है इसमें, फिर कौन सबसे बड़ा है, पहले तो ये बताओ इसमें सबसे बड़ा कौन है भाई? आरोही अवरोही आप लोग जानते हो कि नहीं? आरोही का मतलब होता है, ये कोई नाम नहीं है, असेंडिंग ऑर्डर मतलब सबसे छोटा पहले, पहले सबसे छोटा गिनती। तो सबसे छोटा की अगर बात करें, ऊपर वाला ही देखना है बस, तो सेवेंटी फोर्टी टू है, तो ये forty two upon one twenty six सबसे पहले है, हाँ ये सबसे छोटा है। फिर ये उससे बड़ा है सत्तर बटा एक सौ छब्बीस, फिर ये चौवन बटा एक सौ छब्बीस इससे बड़ा है, चार सौ सत्ताईस बटा एक सौ छब्बीस ही तो सबसे बड़ा है। समझ रहे हो? बहुत अच्छे। चलिए तो साथियों इनके रियल जो वैल्यू है उनको पुट कर दीजिए। बयालीस बटा एक सौ छब्बीस एक बटा तीन का मान था, सत्तर बटा एक सौ छब्बीस पाँच बटा नौ का मान था, चौवन बटा एक सौ छब्बीस तीन बटा सात का मान था, और चार सौ सत्ताईस बटा एक सौ छब्बीस सात बटा दो का मान था। यानी इसमें सबसे बड़ा एक बटा सात बटा नौ और सबसे छोटा कौन है, एक बटा तीन हुआ। ये हो गया इनका असेंडिंग ऑर्डर, यानी आरोही क्रम। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा ना भैया? लिख लीजिए फिर, काहे को टेंशन। इस तरह से आप लोग असेंडिंग ऑर्डर कर लेंगे। मैंने उसमें नहीं बताया था क्लास में, इसलिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ। लिख लीजिए फटाफट। अब आप लोग कुछ और भी करोगे खुद से, लेकिन आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं अभी तक, क्यों? सभी जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं क्लास को तुरंत लाइक कर दें, देर ना करें, फटाफट लाइक करें, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप लोग खुद से करोगे, लिख लीजिए, लिखिए एक बटा सात, एक बटा सात, पाँच बटा नौ।
लिख रहा हो कि नहीं? क्वेश्चन है एक बटा सात, पाँच बटा नौ, तीन बटा दो और सात बटा तीन का आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर बताइए। असेंडिंग ऑर्डर बताइए। हिमांशु बोल रहे हैं इतना एक्सप्लेन नहीं करना था, ये इतना एक्सप्लेन करना ही तो मेरी आदत है। बताइए इनका असेंडिंग ऑर्डर क्या होगा? एक्सप्लेन करने पर तो इनकी सांसें रुकी रही हैं, ना करें तो क्या होगा? इसको आप लोग करिएगा, मैं नहीं बताऊंगा दोबारा इसमें से। हम्म हाँ, तो ये बताइए, क्वेश्चन ये है कि 50 और 60 के बीच, 50 से 60 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? 50 से 60 के बीच में कितनी प्राइम नंबर हैं बोलिए? 42 के बाद 54 तब 70 आएगा। हाँ यार, मेरा भी दिमाग कहीं गड़बड़ था का? देख लो आप लोग जो भी है, हो सकता है कहीं कहीं बाई मिस्टेक थोड़ा हो जाता गड़बड़, बाकी सही है। चलो ठीक है। हसन खान, बहुत अच्छी बात है, अच्छी बात है कि आज ब्रेकअप कर दी और तुम अच्छी लाइन पे आ गए। हम्म अब यही उद्देश्य है ज़िंदगी का, जो कर रहे हो इसको कर लो, समझ रहे हो ना? बाकी कुछ नहीं बताना है। कोई आपको छोड़ने का प्लान बना रहा है तो आप उसको अप, उसके पहले छोड़ दो, समझ रहे हो? फिर उससे आपको खुशी मिलेगी बेहतर वाली कि हाँ भाई मैंने किया, नहीं तो ये होगा अरे आ गया अब तो गया, अब क्या बचा मेरा, कुछ है नहीं। वास्तव में वो पहले भी कुछ नहीं था, बस एक भ्रम था जो आंखों के आगे आपको दिख रहा था, वो दूर हो गया। चलो, इनके बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, कौन कौन सी हैं? तो अगर हम बात करें तो अभाज्य संख्याओं में 53 है, कौन है? 53 है, 51 तो है नहीं। ये कौन बता रहा है? प्रभा, दीपक, ये सब गलत है। 55 अभाज्य कहाँ है? 55 तो प्राइम नंबर है ही नहीं। तिरपन है, फिर सत्तावन, सत्तावन भी किसी से कटता है ना, तीन से कट जाता है।
उनसठ, हमें लग रहा है दो ही है, दो ही है। पचास से साठ के बीच में पूछा था ना, दो ही संख्या तो मुझे लग रही है। जो लोग सत्तावन को बोल रहे हैं वो तीन इक्कम तीन और तीन नवा सत्ताईस, उन्नीस त्रिक सत्तावन होता है, उन्नीस से कट जाता है फिफ्टी सेवन। ठीक है, तो आगे बढ़ते चलिए, रिवीजन ही करना है, इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं फिलहाल के लिए। अच्छा, मैं एक रेखा खींच रहा हूँ, एक रेखा ऐसे खींच रहा हूँ, ये किस तरह की रेखा है? प्रशांत सिंह, हाँ बहुत अच्छे, बताइए इस रेखा का नाम बताइए और इस रेखा का भी नाम बताइए। मैंने पढ़ाया ना आप लोगों को, हम्म पढ़ाया था ना, क्या होगा बताइए, सोच के बताइए क्या होगा। चलो देखिए साथियों, मैंने आपको वक्र पढ़ाया था या कर्व लाइन ना, वक्र रेखा दीपेंद्र ने सबसे पहले बताया है और फरहाना अंसारी ने उसके पहले भी बताया है। ये मैथ वाले जो है जिग जाग बता रहे हैं। अब ये जिग जैग क्या है मुझे तो नहीं पता भाई। आंकड़े, ये चैप्टर पढ़ाया हूँ ना। अब मुझे इसमें पढ़ाने का मन नहीं करता है क्योंकि बड़ा बोर सा लगता है, क्योंकि यही चीज़ बेसिक में भी पढ़ाओ जीरो लेवल में, और यही सब इसमें भी कहानी है, तो कब तक कितना तक पढ़ाओगे इसको? हम्म मज़ा नहीं आता है। एक ये बताइए, दो का घात आठ, इसका मान बताइए, मान बताइए। बहुत बड़ी क्लास नहीं चलेगी, आप लोग पहली बात तो क्लास को शेयर नहीं करते हो, और एक सबसे बड़ी बात यह है कि कोर्स खत्म हो गया तो सब बच्चे आते नहीं लाइव। अब हम सेकेंड सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर कोई दूसरा क्लास अब चलाएंगे, हम्म रात दस बजे से कोई और सेमेस्टर की क्लास चलेगी। अब अब फ़र्स्ट सेमेस्टर का मुझे लग रहा है बंद करना पड़ेगा क्योंकि आप लोग शेयर करते नहीं हो, बच्चे सौ भी नहीं आए हैं तो क्या मतलब है भाई, कम से कम हंड्रेड बच्चे रहे तब कुछ मज़ा भी आती है। जीरो रेखा भी बोलते हैं, हाँ कुछ भी बोलते हो, वक्र रेखा हमारा तात्पर्य था क्योंकि मैंने पढ़ाया था, बाकी कुछ भी बोलते हो वो अपनी अपनी बात है अलग अलग बोलने वालों की।